हेलो एब्रीवन वेल्कम तु मार्क वर्ड चाइनल हेलो एब्रीवन आज फिर से आप लोग के मेबाल के स्क्रीन कर मेसेंजर के बारे में एक वीडियो लेकर आया हूँ इस वीडियो को आप पूरा देखें और इसमें किस तरह से हम अपने मेसेंजर में मोटिपीकेशन को आप कर सकते हैं अगर आपको मोटिपीकेशन अपने मेसेंजर में आप करना है बंद करना है तो आए इस वीडियो को पूरा देखें और जो फ्रेंड्स अभी तब ले चानल लेके रिक्वेस्ट है कि चैनल को सस्क्राइब कर ले यहां से हम वीडियो को स्टाट करते हैं सब से पहले आप अपना मबाल को वह में स्क्रीन पर जाएंगे वहां चींगर का एक है अप को आप करेंगे आप अपन होती है यहां जो हमारा प्रोफाइल का फोटो है आप उस पर क्लिक करेंगे वहां क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से एक option मिल जाएगा notification and sound इस option पर आपको प्रेस करना है यहां प्रेस करने के बाद आपको यहां देख सकते हैं जो on है उस on को हमें यहां off करना है जो blue color का एक dot है इसको जैसे ही आप प्रेस करेंगे इस तरह से आपके मेबाल के screen पर यह option आजाएगा 50 minutes 1 hours 8 hours 24 hours तो आप जो select करेंगे 24 hour को आप select करेंगे ओके करेंगे तो इस तरह से आपको मेबाल के screen पर आजाएगा जो 24 hour का time देगा अगर आप नहीं इसको up करना चाहते है तो यही से आप on कर सकते है जो अभी आप देख रहे हैं इस dot पूर आप प्रेस करेंगे यहां on हो जाएगा तो चलिए इस तरह से हम यहां मेसेंजर से मेसेंजर को up on कर सकते कर सकते हैं यहां हमेशा के लिए बंद करने के लिए हम अपने मेदान के सेटिंग में जाएंगे सेटिंग में जाने के बाद आपको एक option आजाएगा यहां notification and control center simply आपको उस पर प्रेस कर देना है उस पर प्रेस करने के बाद अभी जो आपजेक्ट हो रहा है एप notification वो बला option पर आपको प्रेस करना है उस पर प्रेस करते ही आपको इस तरह से जो हमारा mobile का जितना भी एप है वो सब आपको mobile के screen पर आ जाएगा यहां आप messenger वाला एप को select कर सकते हैं इस तरह से नहीं है आपको easy है तो आप search box में भी जाकर आप messenger लिखकर आप अपना app को search कर सकते हैं इस तरह से messenger लिखेंगे messenger आजाएगा अभी जो आप वह on है उसे आप simply off कर देंगे जो blue button है उस पर आप प्रेस करेंगे यह off हो जाएगा इस तरह से हमारा mobile के सेटिंग से भी messenger का notification अफ हो गया यहां आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन आर करेंट्री स्विच आफ टैप अन डेम आफ पर क्लिक करेंगे तो फिर से यह on हो जाएगा इस तरह से हम कोई भी एप का notification को आप और आन बहुती आसानी से कर सकते हैं